हेलो फ्रेंड्स, मैं लौटी हूँ एक ऐसी नई और tasty recipe के साथ जो शायद ही आपने ट्राई की हो। Coconut sandwich की recipe. इस recipe को बनाने के लिए आपको ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है और बनानी तो ये बहुत ही आसान है और खाने वाले बस पूछते रह जाएंगे ये recipe कैसे बनाई है। आ रहा है ना आप सबके मुंह में पानी? ये स्नैक टाइम recipe झटपट बन जाती है। इस recipe की शुरुआत करने से पहले sgfoodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। Coconut sandwich को बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो रेडी कर लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी कर लेने के बाद एक बाउल लेंगे और उसमें ऐड करेंगे ग्रेटेड coconut. ये 80 ग्राम coconut है जिसे हमने ग्रेट कर लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे एक cup Dahi, यानी कि 200 ml। Mash दही होना चाहिए और थोड़ा खट्टा दही होना चाहिए। खट्टे दही से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है coconut sandwich में। Coconut और दही को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद ऐड करेंगे नमक। वन फोर टीस्पून नमक लिया मैंने यहाँ पे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब डालेंगे Kala Namak one four teaspoon, half teaspoon chaat masala, थोड़ा सा Hara Dhaniya बारीक कटा हुआ। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Coconut sandwich की स्प्रेडिंग रेडी है। मज़ा आ रहा है ना इस recipe को बनाने में? मुझे भी बहुत मज़ा आ रहा है। आप सोच तो ज़रूर रहे होंगे कि मैंने इतनी easyrecipe को ट्राई क्यों नहीं किया अभी तक। स्नैक टाइम में इस recipe को ज़रूर बनाएं और इसका आनंद उठाएं। चलिए बनाते हैं सैंडविच बिना किसी और देरी के। दो ब्रेड के पीसेस लेंगे, एक साइड पे लगाएंगे Hari Chutney जिसकी recipe मैंने आपके साथ ऑलरेडी शेयर की हुई है, और एक साइड पे स्प्रेड करेंगे Tomato ketchup जो कि सबके घर में आसानी से मिल जाती है। आप स्प्रेड करेंगे coconut की स्प्रेडिंग, जहाँ पे हमने केचप लगाई थी उस ब्रेड पे हम स्प्रेड करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा लगाएंगे ताकि टेस्ट बहुत अच्छा आए, इसमें कंजूसी बिल्कुल नहीं करेंगे। Coconut sandwich की जान ही coconut की स्प्रेडिंग है। अब इसको कवर कर देंगे दूसरी Bread Slice से जिसके ऊपर Hari Chutney लगी थी। अब एक पैन लेंगे और उसे मीडियम हॉट गरम कर लेंगे। उस पर ऐड करेंगे थोड़ा सा देसी घी, आप रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ इस पर ऐड करेंगे राई और थोड़ी सी Hari Mirch. Hari Mirch आप coconut की स्प्रेडिंग में भी डाल सकते हैं। मैं ऊपर से डाल रही हूँ, इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है। अब पैन पे डालेंगे सैंडविच जो हमने रेडी किया था coconut का, और उसे अच्छे से सेक लेंगे दोनों साइड से।
सेकने के लिए अच्छे से दोनों साइड घी अप्लाई करें। फ्लेम को मीडियम टू हाई पे रखना है। मैं सैंडविच को ट्राई करने के लिए बहुत बेताब हो रही हूँ और बिल्कुल वेट नहीं कर पा रही। आप भी वेट मत कीजिए और ट्राई करिए इस रेसिपी को, घर पे बनाइए और सह परिवार खाइए। इस रेसिपी में अगर आप कुछ और ऐड करना चाहते हैं और इसको अपने स्टाइल से बनाना चाहते हैं तो मेरे साथ अपनी रेसिपी ज़रूर शेयर कीजिएगा। जो बेस्ट सजेशन होगा, एडिशन होगा इस रेसिपी में, वो मैं यूट्यूब चैनल पे लेके आऊँगी आपके नाम से। तो इस मौके को बिल्कुल भी ना गंवाएँ। मिलूँगी ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and don't forget to like, share and subscribe.